नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel RKJ civil pathshala. आज संडे है और आज की तारीख है 3 march 2024 और आज के the hindu newspaper का हम एनालिसिस करने वाले हैं। आज हमारा जो मेन फोकस रहने वाला है वो साइंस की न्यूज़ के ऊपर ही रहेगा, क्योंकि संडे के दिन the hindu में साइंस की न्यूज़ ही ज़्यादा रहती है और ये हमारे एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से भी काफ़ी इम्पोर्टेंट रहता है। तो शुरुआत हम करने वाले हैं साइंस की पहली न्यूज़ जो देखने वाले हैं, इसको हम खोलते हैं, साइंस वाले पेज में डायरेक्ट चलते हैं। साइंस में आप देखिए आज के समय में काफ़ी सारी इम्पोर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर हमको देखने को मिली है। पहली जो हम न्यूज़ देखने वाले हैं वो शिकारी मछलियों से रिलेटेड है। इसमें इस आर्टिकल में एक रिसर्च की गई है जिसमें हमें ये पता चला है कि जब कोई मछली शिकार करने के लिए निकलती है तो किस प्रकार से उसकी बॉडी में चेंजेस आता है। उसकी बॉडी अपना कलर चेंज कर लेती है, शिकार करने के बाद फिर से वो नॉर्मल अपने रूप में आ जाती है। इससे क्या होता है कि उसके साथ वाली जो मछलियाँ झुंड में शिकार कर रही हैं ना, वो उस मछली के साथ में टकराएंगी नहीं, कोई एक्सीडेंट नहीं होगा। इस स्टडी में ये चीज़ मोटे तौर पर बताई जाती है। यहाँ हम जिस मछली की बात करने वाले हैं उस मछली का नाम यहाँ पर शुरू में ही दिखाया गया है, स्ट्राइपेड मार्लिन। आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंतर्गत इसको थ्रेटन्ड स्पीसीज की स्पीसीज की कैटेगरी में रखा गया है। तो आईयूसीएन रेड लिस्ट की थ्रेटन्ड कैटेगरी में इस मछली को रखा गया है। बोला जा रहा है कि ये जो मछली होती है ना, ये जब अपने शिकार पर रहती है तो बोला जाता है कि top 100 metre of the water में आपको ये शिकार करती हुई दिखाई देगी। मतलब 330 फीट की गहराई में आपको ये शिकार करते हुए दिखाई देगी। नॉर्मली देखा जाए ये ना ब्लू मार्लिन एक और इस इन्हीं की कैटेगरी की मछली है, इसमें और उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है कलर को लेकर के। तो जो स्ट्राइपेड मार्लिन फिश होती हैं ये माइग्रेटरी फिश रहती हैं that are often favoured for their meat and turn into sushi known as nigiri. कुल मिलाकर के ये भी अब मीट के लिए जानी जाती है और थिएटर की कैटेगरी में इसी के लिए रखे हैं इनको कि खा खा के लोग ख़त्म कर रहे हैं।
तो स्ट्राइपेड मार्लिन ये फास्टेस्ट एनिमल माने जाते हैं इस प्लानेट में। One of the ocean's top predator, साथ ही साथ में ये ओशियन के टॉप प्रीडेटर की कैटेगरी में इनको रखा जाता है। <clears throat> और ये जब ग्रुप में शिकार करती हैं तो जो एक इंडिविजुअल मार्लिन रहेगी will take turns attacking schools of prey fish one at a time. इसमें से जो शिकार करेगी, शिकार कौन करेगी, एक समय में एक ही मछली, अ, शिकार कर रही है, तो उसमें क्या-क्या चेंजेस हमको देखने को मिलते हैं। तो एक नया स्टडी सामने आया है जो कि एक्सप्लेन करता है कैसे करके वे कोऑर्डिनेट करती हैं आपस में। This turn taking style of attack on their prey to avoid injuring each other. और कैसे करके कि एक मछली अटैक करने वाली है तो दूसरी मछली को कुछ नहीं होगा, ये कैसे चीज करके संभव हो पाता है, इसको यहाँ पर समझने की ज़रूरत है। और यहाँ पर जो की फैक्टर बताया जा रहा है वो की फैक्टर है उनका तेज़ी से बदलता हुआ कलर। ठीक है, तो जो मुख्य बात है वो तेज़ी से रंग बदलना है। जब हम रैपिड कलर चेंज को देख रहे हैं, उसका स्टडी किए हैं as groups of marlin hunted school of sardines, the authors found that attacking marlin light up and become far brighter. उसने क्या काम करी है, वो जो मछली है उसका कलर थोड़ा सा ज्वलंत हो गया है, वो पहले से कहीं ज़्यादा ब्राइटर दिखने लगी है, अदर मछली से वो ज़्यादा ब्राइटर दिखाई दे रही है क्योंकि उसने अटैक कर दिया है। And the colour rapidly return to its non bright colouration. इसके बाद तुरंत जैसे ही शिकार उसने कर ली तो क्या हो गया, फिर, फिर से जैसे जैसे वो दूर चले जाती हैं तैरते हुए तो उनका कलर जो है धुंधले होते जाता है, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। रिलायबल हम सिग्नल की बात करें, विश्वसनीय संकेत की बात करें तो वीडियो फुटेज से पता चला है कि जब मछली हमले के लिए आगे बढ़ती है तो अलग-अलग, ठीक है, वीडियो फुटेज ये बता रहा है कि जो स्ट्रिप्स दिखाई दे रही हैं इंडिविजुअल मार्लिन्स के ऊपर में got far brighter as a fish moved in for an attack. यदि वो अटैक के लिए जा रही है ना तो उसकी जो चमक है और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, उसकी जो धारी है, स्ट्रिप है, पट्टी है, वो और भी ज़्यादा चमकीली हो जाती है।
और जब वे तैर करके दूर चले जाएंगी तो वो धुंधली होती जाती है। अब ये पता लगाने के लिए कि रंग बदल, बदलते रंग एक दूसरे के साथ में संवाद कर सकते हैं। Changing colour were to communicate with one another. They analyzed 12 high-resolution video clips, each containing two separate attacks on a school of sardine by two different marlin. इसके अलावा उन्होंने क्वांटिफाई किया था contrast of the strips on the two attacking marlin compare to randomly chosen marlin that was not attacking. इस, इस प्रकार से थोड़ा सा और एनालिसिस इन्होंने किया जिससे कंफर्म हो गया था कि जो प्रेडेटरी रैप, फिश है रैपिडली कलर चेंज करती हैं, जो कि सजेस्ट करता है कि जो कलर चेंज हमको दिखाई दे रहा है ये as a reliable signal of individuals motivation to go for an attack को बताता है कि ये जो इंडिविजुअल है ये अटैक करने के लिए जा रही है, इससे दूर रहो, नहीं तो चोट लग जाएगी, हम लोग टकरा जाएंगे। इसके बाद वाली जो न्यूज़ हम डिस्कस करने वाले हैं साइंस वाली, ये साइंस की न्यूज़ आई है कॉन्ट्रासेप्टिव टेक्निक से रिलेटेड। कॉन्ट्रासेप्टिव टेक्निक हम किनको बोलते हैं? हिंदी में बोलते हैं गर्भ निरोधक, ठीक है। प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, ठीक है, या फिर अनजाने में अनचाहे में प्रेगनेंसी आ जाती है तो उसको कैसे करके आप रोकेंगे, इसके लिए कौन-कौन से साधन अपनाए जाते हैं। और दूसरे रूप में यदि देखें तो इसको हम गर्भपात के रूप में देख सकते हैं। बच्चा बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं हुआ है, गर्भ बहुत दिन का हुआ नहीं है, तुरंत गोली खा लो, तुरंत उसको बॉडी से अपने डिस्चार्ज कर दो। आज के समय में सबसे ज़्यादा कॉमन तरीका कौन सा है, ठीक है, इस प्रकार के यहाँ पर शोध किए गए हैं इस अध्ययन में। तो जो जीवन रक्षक आधुनिक गर्भ निरोधक चीज़ें हैं उसके बारे में यहाँ पर हम देखने वाले हैं। देखिए, एक बच्चा यदि एक महिला, महिला ने जन्म दे दी है तो उसके बाद कम से भी कम बोलते हैं कि उसको दो साल तक रुकना चाहिए। दो साल तक यदि आप रुकते हैं दूसरे बच्चे के लिए तो बॉडी हमारी क्या है ना, अच्छे तरीके से रिकवर हो जाती है और लगभग लगभग दो साल का जो अंतर रहता है वो काफ़ी बेहतर रहता है। लेकिन यदि आपने अठारह महीने कर दिए, अठारह महीने से कम का अंतर यदि आपने दो बच्चों के बीच में कर दिया है तो वो हाई रिस्क प्रेगनेंसी में चला जाता है।
तो कम से भी कम दो साल का, तीन साल का ये रिकमेंड किया जा रहा है to give a woman enough time to recover, regain her health, strength and nourishment. उसको बहुत सारी चीज़ें प्राप्त हो जा रही हैं इससे। क्या क्या चीज़ें प्राप्त हो जा रही हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं। यदि आप दो से तीन साल रुक जा रहे हैं एक बच्चे के लिए, नेक्स्ट बच्चे के लिए, तो आपकी बॉडी रिकवर हो जाती है, आपका हेल्थ अच्छा हो जाएगा, आपका शरीर फिर से गर्भ धारण करने के लिए आपके प्रत्येक अंग अच्छी तरह से तैयार हो जाएंगे, आप स्ट्रेंथ प्राप्त कर लेती हैं, आपको पोषण अच्छी तरह से मिल जाता है। आज के समय में देखा जाए सबसे ज़्यादा जो चीज़ें इस्तेमाल में लाई जा रही हैं वो है condom, combined oral contraceptive pills, आप गोली खाती हैं, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी आती हैं, इंट्रा यूटेरिन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है, इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव है एंड कॉन्ट्रासेप्टिव टैबलेट सेंट्रो सेंट्रोमैन ये ऑफ़र किए जाते हैं महिलाओं को। तो जो मोस्ट कॉमन मेथड रही है वो आज के समय में भी फीमेल स्टरलाइजेशन, जो कि परमानेंट मानी जाती है, एंड मेल कंडोम। सबसे ज़्यादा जो यूज़, सबसे कॉमन जो चीज़ यूज़ हो रही है वो ये है कि महिलाओं को नसबंदी करा दिया जाता है और मेल लोग कंडोम्स का इस्तेमाल करते हैं। वहीं यदि हम बात करें जो दो नई मेथड हैं कौन कौन सी है, एक है subdermal contraceptive implant and subcutaneous injectable contraceptive. क्या बोला जाता है इसको? शॉर्टकट में D M P A S C बोला जाता है। इनको इंट्रोड्यूस किया गया है पब्लिक हेल्थ प्रोग्राम के अंतर्गत कुछ कुछ स्टेट में, मतलब ये सरकारी उपाय हैं, सरकारी हॉस्पिटल में आपको इस प्रकार की सुविधाएं भी देखने को मिल सकती हैं। तो जो दो हम नई मेथड की बात कर रही हैं ये प्रिवेंट कर सकते हैं प्रेगनेंसी को for three years. Substances plant in plants यदि लेते हैं तो तीन साल के लिए आप फुर्सत हो जाएंगे एंड थ्री फोर मंथ के लिए रहता है D M P A S C. ले, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पर यह हो गई है कि भाई लोगों को इन्फॉर्मेशन बहुत कम है, अंडरस्टैंडिंग बहुत ही कम है, मतलब जो एंड यूज़र है उनको उतनी ज़्यादा समझ नहीं रहती, उनको उतना इन्फॉर्मेशन नहीं रहता है। साथ ही साथ में वुमेन जो है कंफर्टेबल फील नहीं करती हैं and empowered to make their choices. Also misconception, negative experience, misinformation, taboos often fuel hesitancy. महिलाएं बहुत सारी चीज़ों को फेस करती हैं, इसके बारे में यहाँ पर बताया जाता है कि वो क्या-क्या चीज़ों को फेस कर रही हैं।
इसके बाद वाली जो न्यूज़ हम यहाँ पर देखने वाले हैं, इसमें संतरे को लेकर के कुछ स्टडी सामने आई है। यहाँ पर 26 कंपाउंड की खोज करी गई है जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं ऑरेंज के फ्लेवर के लिए। वैज्ञानिक लोगों ने डिसर्व, डिस्कवर किया है कुछ की कंपाउंड को जो कि रिस्पॉन्सिबल माने जाते हैं ऑरेंज के फ्लेवर को लाने के लिए। तो देखते हैं कि वो 26 कौन-कौन से कंपाउंड हैं। इसके लिए उन्होंने इवैल्यूएशन किया था, एक सौ उन्यासी जूस सैंपल उठा कर उठाए थे। वैज्ञानिक लोगों ने आइडेंटिफाई किया है 26 कंपाउंड को, यौगिकों को, जो कि इम्पोर्टेंट रहते हैं ऑरेंज के फ्लेवर के लिए। इसमें इंक्लूड किया गया है एस्टर्स को that differentiate it from mandarin flavour. और यही चीज़ क्या है, जो मैंडारिन फ्लेवर है ना, उसको इस चीज़ से अलग कर देती है। जेनेटिक एनालिसिस किया गया था, इसके माध्यम से पता चला है कि जो previous, previously undescribed alcohol acyl transferase gene है, ये रिस्पॉन्सिबल है इस प्रकार के ईस्टर्स की प्रोड्यूसन, प्रोडक्शन के लिए। Pointing to a potential DNA marker to predict flavour attribute to disease resistance orange like hybrid. तो यदि हम इस प्रकार के यौगिकों का पता लगा सकते हैं तो हो सकता है कि इसका इस्तेमाल हम कहीं और पर किसी दूसरी बीमारी के हल निकालने के लिए यूज़ करें। इसके बाद अगली जो न्यूज़ हम देखने वाले हैं, ये न्यूज़ काम में आने वाली है ऐसे लोगों के लिए जो कि दर्द से परेशान हैं, हड्डियों में दर्द है, जोड़ों में दर्द है, तो इन लोगों को जो आर्थराइटिस की प्रॉब्लम चल रही है उस चीज़ से ये निजात पा सकते हैं। तो इसके लिए जो थेराप्यूटिक टारगेट हमें चाहिए था वो टारगेट हम प्राप्त कर लिए हैं। और ये जो रहेगा ये ह्यूमेटॉइड, ह्यूमेटॉइड आर्थराइटिस, रूमेटाइड आर्थराइटिस से ये रिलेटेड है, मतलब उससे ये बिलोंग करता है। वैज्ञानिक लोगों ने एक नई डिस्कवरी तैयार करी है, एक नई खोज किया है कि कैसे करके inflammatory form of cell death may drive rheumatoid arthritis. उन्हों-, उन्होंने ये कहा है कि जो इन्फ्लेमेटरी हो रही है, अ, सेल्स की, जो सूजन आ रही है सेल्स डेथ के चलते चलते, इससे रियोमेटॉइड आर्थराइटिस होता है। कैसे करके होता है? तो ये वैज्ञानिक लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया है किसके ऊपर, माइस के ऊपर, एंड सैंपल्स फ्रॉम पेशेंट, और इसके लिए पेशेंट से सैंपल उनको प्राप्त हो गए थे। इसमें बोला जा रहा है कि जो फाइंडिंग हमको मिली हैं वो दर्शाती हैं एक प्रोटीन को जिसका नाम है एलोक्स फाइव। ये एक की प्लेयर माना जाता है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर में, एंड सजेस्ट किया है कि ये जो है ये डिज़र्व करता है as a both a treatment target and a potential marker of active disease and remission. T cell from patient contain high amount of the enzyme ALOX five. इसके बाद वाली जो न्यूज़ यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, ये जो न्यूज़ आई है ये हमारे एनवायरनमेंट एंड जियोलॉजी, जियोलॉजी जियोग्राफी से रिलेटेड है। कश्मीरी हंगुल्स की हम बात करने वाले हैं। कश्मीरी हंगुल्स में अब बोला जा रहा है कि अभी इनके ये बच्चे देने का टाइम रहता है, मेटिंग का टाइम चल रहा है इनका, ऐसे करके एक छोटी सी न्यूज़ आई है। तो कश्मीर हंगुल्स के बारे में थोड़ी सी बेसिक जानकारी हम देख लेते हैं। इसको कॉमनली कश्मीर स्टैग के रूप में जाना जाता है। इसका जो वैज्ञानिक नाम है आप देख सकते हैं सर्वस हंगलू हंगलू। एंड सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ यहाँ पर है वो है इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड एनिमल की कैटेगरी में रखा जाता है, जो कि Indian state Jammu and Kashmir में पाई जाती है और ये यहाँ की स्टेट एनिमल है। ये एक प्रकार से ब्राउन रेनडियर की लुक दिख-, में दिखाई देती हैं। इसकी छोटी सी पूंछ रहती है। It has a beige colour on the below and inner, inner legs at the rear end of the animal. Height वगैरह बताया जाता है कितना क्या है, वजन अजन कितना क्या है। यहाँ पर थोड़ा सा हाईलाइट किया गया है कि ये केवल it is the only Asiatic survivor और sub species of European red deer. जैसे कि वो दिखाई भी देती है वैसे ही दिखाई दे रहे हैं ना, जैसे यूरोप में हम रेड डियर देखते हैं ठीक उसी प्रकार से ये दिखाई भी दे रही थी।